हेलो गाइज, आज है होली, हैपी होली, होली पे मैं बना रही हूँ गुजिया, तो चलिए मैं बताती हूँ कैसे मैं बनाती हूँ गुजिया, गुजिया बनाने के लिए मैंने लिए दो कप मैदा और वन फोर्थ कप देसी घी, देसी घी को मैदे में मिक्स करेंगे, हाथ में ऐसे दबा कर देखेंगे ऐसे बनेगा तो यह ready है उसके बाद हम इसमें डालेंगे पानी एक कटोरी पानी लिया है मैंने यहाँ पे धीरे धीरे डालेंगे और जो रोटी का आटा बनता है डो लगता है उससे यह सखत बनेगा इसमें लगी थी आदी कटोरी पानी बनके रेड़ी है रेस्ट के लिए रख देंगे 20 मिनट के लिए उसके बाद हम चाशनी बनाएंगे चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ ली है एक कटोरी चीनी और दो कटोरी इसमें जाएगा पानी मतलब जितनी आप चीनी लोगे उससे डबल कॉंटिटी में पाने डालेंगे इसके बाद इसमें टेस्ट के लिए मैंने डाले हैं तीन से चार हरी इलाईची इदर मैं चाशनी त्यार होगी तो उसके बाद हम डालेंगे घी रेडी कर लेंगे आप देखिए 15-20 मिनट हो चुके हैं डोग को लेंगे थोड़ा सा पेड़ा बनाएंगे थोड़ा घी लगाएंगे घी लगाने के बाद इसकी एक छोटी सी जो है रोटी रेडी कर लेंगे अब यहाँ पर मैंने पहले से एक मिक्स रेडी कर लिया था सूजी को मैंने देशी घी में भून लिया था और उसमें सारे ड्राइफ रूट्स को भून कर ग्राइंड करके इसमें डाल दिया था और थोड़ी इसमें बूरा या खांड डलती है मीठे के लिए उसके बाद वन स्पून इस मेटीरियल का लेंगे हम और इसके हाफ रोटी के हाफ कॉर्नर पर इसको रखेंगे जो अभी आप एक्स्टर ड्राइफ रूट डालना चाहते हो डाल देना उसके बाद पानी लगाएंगे रैसे पानी किनारों पर पहले लगा लेना चाहिए मैं यहाँ पर पानी लगाना भूल गी थी तो आप पहले लगा लेजिएगा उसके बाद इसको फोल्ड करेंगे इसके दो तरीके हैं बनाने के फर्स्ट स्टेप जो है यह वाला है और सेकेंड भी मैं आके दिखाऊंगे आपको उठाएंगे यहां से एक एक मतलब थुड़ा थुड़ा आटा लेकि कॉर्णर से उठाते जाएंगे इसको ऐसे फोल्ड करते जाएंगे तो एक तरीका तो इसका यह है गुजिया का डिजाइन बनाने का और दूसरा तरीका जो है मैं आगे आपको बताती हूं करेंगे एक फोक लेंगे फोक से हम साइडों के किनारों को दबाते हुए इसको बनाएंगे और पानी इस पे जरूर लगा लेना है किनारों पर वरना यह मतलब जब इसको फ्राइब करते हैं यह ओपन हो जाते हैं यह फट जाती है इसलिए पाने जरूर लगाना है सेकंड हमारा तरीका यह हो गया देखी दो डिजाइन बन गी अब मैंने यहां पर सारी गुजिया को भरके रेडी कर लिया है अब इद्रोयल जो है वो पूरा गरम कर लेना है और फिर मीडियम फ्लेम पर उसको रखना है उ दीरे धीरे से और धीरे से इसको पकाएंगे एक एक कर के इसको पल्ट देंगे गुजिया जो है पल्टने में थोड़ा सा मुश्किल होती है यह हैवी हो जाती है न तो फिर बड़ी मुश्किल से पलटे जाती है तो धियान से धीरे-धीरे इसको हमने दूसरे साइड में इसको ऐसे पलटना है अब देखिए पूरी गुजिया फ्राई होके कलर इनका रेडी हो चुक है ब्राउन इसको निकाल लेंगे धीरे-धीरे करके और फिर जो है गर्म-गर्म गुजिया को हमने इस चाशनी में एक के करके डाल देना है गुजिया को चाशनी में जब हम डालेंगे इसके दो मिनट तो एक साइड रखना है फिर इनको पल्ट देना है उसके बाद फिर दो मिनट के लिए दूसरे साइड रखना है मतलग चार से पांच मिनट इसमें चाशनी में रखेंगे इनको गुजिया को उसके बाद इनको ए कि गुजिया बहुत ही टेस्टी बनी थी खाने में बहुत टेस्टी लगती है और होली पे बनाई जाती है वैसे आप इसको कभी बना कर खा सकते हो अब देखे इसको हम प्लेट में सजाएंगे उपर से कोई भी ड्राइफूर्ट स्प्रिंकल कर देंगे अगर आपको मेरी रे सुब्सक्राइब लाइक और शियर जरूर कीजिएगा आप भी बना कर खाईएगा बहुत अच्छी बनती है ओके बाबाई